तो यो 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 गाइस जैसा कि तुम लोगों को पता ही होगा कि फाइनली आ चुका है Indian Bikes Driving 3d game का न्यू वाला अपडेट एंड इस न्यू वाले अपडेट में हम लोगों को देखने को मिलता है construction site Nissan GTR car and बहुत सारी चीज़ें। एंड आरजीएस टूल में तो हम लोग को और भी ज़्यादा चीज़ें देखने को मिलती हैं। एंड आखिर वो सब क्या क्या है? आज के इस वीडियो के अंदर तो हम लोग वही कवर अप करने वाले हैं। एंड देखेंगे कि आखिर कैसे मैंने यहाँ पे स्पॉन करवा ली है अपने मनपसंद की नौ से भी ज़्यादा बिल्डिंग्स एंड आखिर कैसे मैं अपने मनपसंद के कोई भी घर यूज़ करके अब क्रिएट कर सकता हूँ अपने खुद की एक लोकेशन जहाँ पे मैं चाहूँ तो नौ से भी ज़्यादा अलग अलग टाइप के घर को यूज़ कर सकता हूँ। एंड आखिर ये सब मैंने कैसे स्पॉन किया? एंड आखिर इस न्यू वाले अपडेट में कैसे तुम लोग भी स्पॉन कर सकते हो आज के इस वीडियो के अंदर तो हम लोग यही सब देखने वाले हैं। तो अगर तुम लोग इस चैनल पे न्यू हो तो फटाफट सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे तुम लोगों को इस गेम से रिलेटेड अपडेट्स एंड इन्फॉर्मेशन सबसे पहले देखने को मिलती है। एंड हैविंग सेड that चलो आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो तो जैसा कि तुम लोगों को पता ही होगा कि फाइनली हम लोगों को इस अपडेट के अंदर निशान जीटीआर कार देखने को मिल जाती है।
Okay.
एंड चलो इसी का यूज़ करके मैं तुम लोगों को दिखाता हूँ एक और चीज़। हाँ मैं बात कर रहा हूँ कंस्ट्रक्शन साइट की, जो कि हम लोगों को रैंप वाले एरिया के साइड में ही देखने को मिल जाती है। एंड तुम लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे पहुँच चुका हूँ। एंड ये लोकेशन सच में काफ़ी ज़्यादा सही देखने को मिलती है। अगर तुमने अभी तक इस गेम को अपडेट नहीं किया है तो I highly recommend you कि फटाफट से जाके तुम लोग इस गेम को अपडेट करो। एंड हाँ इस लोकेशन को एक्सप्लोर करने के बाद मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आखिर तुम लोगों को ये अपडेट कैसा लगा। बट एनीवे चलो अब मैं तुम लोगों को बताता हूँ इस अपडेट में आए हुए न्यू आरजीएस टूल के कुछ और न्यू अपडेट्स जैसे कि क्या तुम लोगों को पता है कि अब तुम लोग इस आरजीएस टूल की हेल्प से क्रिएट कर सकते हो अपने खुद की लोकेशन जिसमें तुम ही लोगों के हिसाब से एंड तुम ही लोगों के मन मुताबिक बिल्डिंग्स घर एंड बाकी सब भी होगा। बट आखिर कैसे ये सब पॉसिबल हो सकता है, क्या तुम लोगों को पता है? ऑब्वियसली नहीं। तो चलो इसी वीडियो को देखते हुए साथ में ये सारे न्यू अपडेट्स एक्सप्लोर करते हैं एंड पता करते हैं कि आखिर इसे कैसे यूज़ करना है। तो इसके लिए मैं आ चुका हूँ यहाँ पे बाहर। एंड सबसे पहले मैं तुम लोगों को बताता हूँ कि आखिर कैसे तुम लोग यहाँ पे स्पॉन कर सकते हो टोटल दस अलग अलग टाइप के घर एंड वो भी अपने मन मुताबिक किसी भी लोकेशन पे। एंड उसके लिए सिंपली तुम लोगों को यहाँ पे लिखना है हाउस नहीं सिर्फ़ उसका एच यहाँ पे हम लोगों को टोटल दस अलग अलग टाइप की बिल्डिंग देखने को मिलती है। तो उनमें से किसी भी बिल्डिंग को स्पॉन करवाने के लिए सिंपली एच एंड दस में से कोई भी नंबर जिस भी नंबर की बिल्डिंग तुम लोग अपने सामने स्पॉन करवाना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे तुम लोगों को दस की दस स्पॉन करके दिखा देता हूँ। तो सिंपली यहाँ पे मैंने लिखा एच वन एंड मेरे सामने टिक पे प्रेस करते ही स्पॉन हो चुकी है एक न्यू हाउस एंड इसी तरीके से मैं यहाँ पे स्पॉन करवा सकता हूँ। एच टू डायल करके एक बिल्कुल ही नया घर एंड एच थ्री डायल करके इस गेम का तीसरा घर एंड एच फोर डायल करके फोर्थ नंबर वाला घर एंड इसी तरीके से H five H six H seven H eight H nine and H ten dial करके मेरे सामने स्पॉन हो चुका है मेरा न्यू घर। एंड इसी तरीके से बातों बातों में ही मैंने यहाँ पे दस घर स्पॉन करवा लिए एंड तुम लोग देख सकते हो यहाँ दसों के दस कितने सही देखने को मिलते हैं। बट इसी के साथ अब तुम लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन आ सकता है कि भाई आखिर कैसे हम लोग इन घर की लोकेशन अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, क्योंकि जैसा कि तुम लोगों ने भी नोटिस किया होगा कि मैंने काफ़ी गलत ऑर्डर में एंड आगे पीछे दाएँ बाएँ कहीं पर भी रैंडमली घर को स्पॉन कर दिया है। एंड ऐसी गलती अगर तुम लोगों से हो जाती है तो उसे तुम लोग कैसे ठीक कर सकते हो? उसके लिए सिंपली तुम लोगों को यहाँ पे लिखना होगा मॉड ऑन एंड जैसे तुम लोग मॉड ऑन करते हो ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाएगा मॉडिफिकेशन वाला मोड अब तुम लोगों को सिंपली किसी भी बिल्डिंग या फिर उस ऑब्जेक्ट के पास जाना है जिसको तुमने अभी आरजीएस टूल की हेल्प से स्पॉन करवाया हो। एंड जैसे हम लोग उसके पास जाते हैं एंड स्क्रीन पे उस ऑब्जेक्ट पे टैप करते हैं तो तुम लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं उसे पकड़ के मूव कर सकता हूँ। एंड चाहूँ तो अपनी जॉयस्टिक की हेल्प से उसे आगे पीछे दाएँ बाएँ कहीं भी अपने साथ ही लेके जा सकता हूँ। तो हाँ ये चीज़ तुम लोगों की काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी। अगर तुम लोग कोई कंटेंट क्रिएटर हो या फिर अपना नॉर्मल गेम प्ले करना चाहते हो, अपने हिसाब से अपने गेम के लोकेशन को मॉडिफाई कर सकते हो। बट अपने मन मुताबिक लोकेशन बनाने के लिए तुम लोगों को सिर्फ़ घर ही की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसी के साथ तुम लोगों को बाकी सारी चीज़ों की भी ज़रूरत पड़ेगी। फिर चाहे हम लोग बात करें बिल्डिंग्स की, पेड़ की या फिर और भी रैंडम चीज़ों की तो उनको कैसे स्पॉन करवाना है? वो तो हम लोग वीडियो के आगे देखेंगे ही बट उससे पहले मैं तुम लोगों को बता देता हूँ कि आखिर कैसे हम लोग घर की तरह ही अलग अलग टाइप की बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स को भी स्पॉन करवा सकते हैं। तो देखो प्रोसेस तो बिल्कुल सेम है। तुम लोगों को सिंपली यहाँ पे बिल्डिंग का बी लिखना है एंड टोटल दस टाइप की तो बिल्डिंग्स हम लोगों को इस गेम के अंदर देखने को मिलती हैं। तो उन दस में से कोई भी रैंडम नंबर जिस भी नंबर की बिल्डिंग तुम लोग स्पॉन करवाना चाहते हो। सबसे पहले मैं तुम लोगों को दस की दसों बिल्डिंग स्पॉन करवा के दिखा देता हूँ। जैसे कि अब तुम लोग यहाँ पे देख सकते हो, जैसे ही मैंने यहाँ पे बी वन डायल किया, मेरे सामने हमारी फ़र्स्ट बिल्डिंग आ चुकी है एंड इस तरीके से बी टू डायल करके एक न्यू बिल्डिंग स्पॉन करवा ली है। एंड चलो बिना ज़्यादा तुम लोगों को बोर करे हुए मैं यहाँ पे B three B four B five B six B seven B eight and B nine की भी बिल्डिंग यहाँ पे स्पॉन करवा लेता हूँ। एंड यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो भाई ये बी टेन की बिल्डिंग है। बट एनीवे ये तो हो गई टोटल दस टाइप की अलग अलग टाइप की बिल्डिंग अब मैं तुम लोगों को बताता हूँ टोटल दस टाइप के अलग अलग प्रॉम्प्ट्स जिनको तुम लोग यहाँ पे स्पॉन करवा सकते हो। जैसे कि कोई साइन बोर्ड हो सकता है या फिर रोड के साइड में रखे हुए कुछ ऑब्जेक्ट तो उनको स्पॉन करवाने के लिए सिंपली तुम लोग यहाँ पे डायल करना है। P one P two P three and ऐसे ही दस तक की। एंड मैंने ऑलरेडी यहाँ पे पी फाइव तक डायल कर लिया है। एंड अब मैं यहाँ पे डायल करता हूँ P six P seven P eight and P nine and P ten and wait मुझे याद नहीं आ रहा पी फोर पे था क्या? ओके, तो यहाँ पे ये कुछ तो है स्ट्रक्चर मुझे तो ये गेट जैसा लग रहा है बट ये इस एंगल पे है कि ये ज़मीन पे ही लेटा हुआ है। तो आखिर इसका यूज़ क्या है मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है। अगर तुम में से किसी को पता है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। बट उसी के साथ तुमने यहाँ पे देख सकते हो हम लोग को इसमें साइन बोर्ड एंड कुछ और चीज़ें देखने को मिल जा रही है जिनको तुम लोग अगर अपने हिसाब की कोई लोकेशन बनाना चाहते हो तो उनको बनाने में यूज़ कर सकते हो। लेकिन उसके लिए तुम लोगों को ज़रूरत पड़ेगी ट्रीज की भी। एंड आखिर तुम लोग कैसे टोटल छह टाइप के अलग अलग ट्रीज भी स्पॉन करवा सकते हो। चलो मैं अब तुम लोगों को वो भी बता देता हूँ। तो जैसा कि तुम लोग अभी तक समझ ही गए होंगे कि हमें पूरी स्पेलिंग तो लिखने की ज़रूरत नहीं है सिंपली उसका फ़र्स्ट लेटर लिखना है। जैसे कि ट्री का टी एंड अगर मैं यहाँ पे T one T two T three T four T five T six T seven नहीं, सिर्फ़ टी सिक्स यहाँ तक कि लिखते हैं तो फिर तुम लोग यहाँ पे देख सकते हो। हम लोगों को टोटल छह टाइप के ट्रीज भी देखने को मिल जा रहे हैं। एंड इसी के साथ हम लोग को इस गेम के अंदर टोटल पाँच टाइप के कंटेनर्स भी देखने को मिल जाते हैं, जिनको स्पॉन करने के लिए सिंपली तुम लोग यहाँ पे लिखना होगा C one C two and C three and C four and C five and इसी तरीके से तुम लोग यहाँ पे टोटल पाँच टाइप के कंटेनर्स भी स्पॉन करवा सकते हो। लेकिन फॉर एग्जांपल अगर तुम लोगों को बनाना है इसी लोकेशन के बीच में दीवार तो क्या तुम लोगों को पता है आखिर तुम लोगों को क्या करना होगा? वेल क्वेश्चन पूछने की जगह सीधे मैं आंसर ही देना पसंद करूँगा जो कि काफ़ी इजी है। हम लोगों को सिंपली उसके बीच में दीवार बनानी है। एंड एक वॉल क्रिएट करने के लिए सिंपली हम लोगों को क्या करना होगा? हमें यहाँ पर लिखना होगा डब्ल्यू वन जिससे हमारे सामने एक दीवार आ जाएगी एंड डब्ल्यू टू डायल करते ही हमारे सामने दूसरी दीवार आ जाएगी। एंड हम लोगों को टोटल दो टाइप की अलग अलग दीवार देखने को मिल जाती हैं। एंड इसी के साथ अगर तुम लोग यहाँ पे स्पॉन करवाना चाहते हो न्यू रैंप जिसके ऊपर से तुम लोग जंप भी कर पाओ तो सिंपली तुम लोग को यहाँ पे लिखना है रैंप का R and simply one and यहाँ पे सिर्फ़ एक ही रैंप है, इसलिए यहाँ पे एक रैंप भी स्पॉन हो जाएगा। एंड that's it total इतनी सारी चीज़ें तुम लोग यहाँ पे इस गेम के अंदर अब स्पॉन करवा सकते हो। एंड इसी के साथ अगर तुम लोग इन सारी चीज़ों को सेव करना चाहते हो तो सिंपली तुम लोग को यहाँ पे लिखना होगा S D and H D dial करते ही तुम लोग को ये सारा डाटा सेव हो जाएगा। एंड फॉर एग्ज़ाम्पल अब अगर तुमसे गेम कट हो जाता है, जैसे कि मैंने बैक कर दिया एंड अगर मैं फिर से उसी लोकेशन पे जाता हूँ तो तुम लोग।